Hello friends, welcome to PW UPSC wallah foundation. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं geography class six the earth in the solar system first chapter देखेंगे। <clears throat> काफी सारे स्टूडेंट्स के ने आप सभी ने मैसेज किए, ऐसा नहीं है कि आपके जो मैसेजेस हैं वह हम देखते नहीं है। तो आपने पॉलिटी का सिक्स एनसीईआरटी कर लिया है ना, हमारी एक यूपीएससी पे आम चर्चा भी हो गई दोस्तों, और अब हम बात करने वाले हैं Geography की। तो देखो बेसिकली क्या है कि जब हम ये आ, काफी सारे बच्चों ने मैसेज किया कि पहले सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का जो पॉलिटी है वह फिनिश कीजिए, कहीं ना कहीं आप पढ़ चुके हैं उस पॉलिटी को, है ना। तो यहाँ पर चूंकि मैं दो बैचेस ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, थोड़ा सा एक चेंज भी हो जाएगा। एंड साथ साथ में अगर आपके पास काफी समय है तो ऐसा तो है नहीं कि हमें केवल पॉलिटी पढ़ना है या फिर हमारे पास जो पेपर आएगा उसमें केवल पॉलिटी, सब सब्जेक्ट एक साथ लिखे होंगे तो एक साथ पढ़ लेते हैं, क्या प्रॉब्लम है। तो पहले कुछ कुछ बेसिक समझ लेते हैं। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि क्लास सिक्स के पॉलिटी के बाद Geography का कर लिया, ठीक है, हिस्ट्री आपका वहां चल ही रहा है, उसके बाद Geography के बाद जो आपका पॉलिटी सेवन होगा, फिर आपका Geography का सेवन होगा। तो इस तरीके से भी हम टॉपिक्स को समझ सकते हैं और एक साथ दो सब्जेक्ट्स को भी लेकर चल सकते हैं, ठीक है। So the earth our habitat, ठीक है, ये क्लास सिक्स का आपका Geography का एनसीईआरटी है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं, आपको Geography भी इंटरेस्टिंग लगेगी। काफी बच्चों ने मैसेज भी किए थे कि कुछ और जो सब्जेक्ट है, चूंकि पॉलिटी आप पढ़ चुके हैं, तो आज हम शुरू करते हैं ना, इसमें शिकायत वाली कोई बात नहीं है। चलिए, काफी सारे स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि अचानक से ऐसा कैसे, इसलिए मैं स्टार्टिंग में थोड़ा सा डेमोक्रेसी है भाई, थोड़ा सा सफाई खुद को डिफेंड करना पड़ता है, है ना। तो हम आज बात करेंगे the earth in the solar system, ठीक है। बेसिकली देखो, द अर्थ और हैबिटाट जो Geography का क्लास आपका सिक्स का एनसीईआरटी है, इस पे आपके सिक्स चैप्टर्स हैं। फर्स्ट हम देखेंगे the earth in the solar system. हमारे सौर मंडल की अगर हम बात करें तो उसमें पृथ्वी है ना कहाँ है, क्या उसकी स्थिति है, कौन सा लार्जेस्ट प्लानिट है, नियरेस्ट प्लानिट में कौन सा नंबर ऑफ है, तो ये सारी बातें हम करेंगे। और भी हम समझेंगे सोलर सिस्टम क्या है। एकदम पॉइंट से शुरू करते हैं यहाँ पर कि सोलर सिस्टम मतलब क्या, सन, स्टार्स है ना, क्या सेलेस्टियल बॉडीज हैं, ठीक है, अर्थ को ब्लू प्लैनेट क्यों कहा जाता है, मतलब एकदम शुरुआती बातें, ठीक है, ये सारी बातें हम करेंगे। सेकंड हम देखेंगे लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, है ना। सेकंड हम बात करेंगे ग्लोब की, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड, क्योंकि जब आपको Geography को शुरू करना होता है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आपको कोई भी एक लोकेशन जाननी है तो सबसे पहले आप मैप देखोगे, मैप कैसे देखना है सो हम देखेंगे, और बने किस आधार पर होते हैं, तो हम अक्षांश देशांतर की बात करेंगे। देन थर्ड आपका है मोशन ऑफ द अर्थ की, अगर हम अर्थ की बात करें, पृथ्वी की बात करें, तो उसकी गतियां कहाँ क्या है, वह किस तरीके से घूम रही है, वो अपने लेवल पे भी घूम रही है प्लस वो सूर्य के चारों तरफ भी घूम रही है। इन सभी बातों को हम पढ़ते हैं और उसका क्या इफेक्ट होता है, क्या इंपैक्ट होता है, वो सारे क्वेश्चन जो पीवाईक्यू में आए हुए हैं यहाँ से भी हम शुरू कर देंगे, ठीक है।
चलो नेक्स्ट हम मैप देखेंगे, इसमें बस हमें दिशाएं पढ़नी है, ये बहुत ज्यादा नहीं है, इसको हम साथ में कवर कर लेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे major domain of the earth, प्रमुख जो हमारे परिमंडल है, चाहे हम वाटर बॉडीज की बात करें या बाकी सारी चीजें, तो इसकी हम चर्चा करेंगे। और कंट्री इंडिया, पहली बार आपका Geography में यहाँ परिचय होता है इंडिया से, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिक्स चैप्टर है, फाइव क्लासेस में आपका खत्म हो जाएगा, फाइव क्लासेस और फिर एक हम रिविजन या टेस्ट रख लेंगे। क्लियर? क्लियर है? चलिए, अरे भाई बेसिक है, एकदम बेसिक है, तो अगर बेसिक हमें शुरू करना है तो ठीक है, हम एकदम आराम आराम से चलते हैं, पढ़ने समझने की कोशिश करते हैं, कुछ नए तरीके भी अपना लेते हैं, क्या प्रॉब्लम है उसमें कि हमने अभी पॉलिटी पढ़ रहे थे, अब हम Geography कर लेते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया उन स्टूडेंट्स को जो अब मैसेज करने वाले हैं कि मैम अचानक से Geography कैसे, कोई प्रॉब्लम हो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलो, तो बेसिकली हम इस पूरे सिस्टम को समझेंगे, है ना। आपको ये जो सुंदर सा पिक दिख रहा है, अब देखो इसमें हमें पढ़ना क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो हमारा सौर मंडल है, इसे ही हम सौर मंडल कहते हैं, ठीक है, इसे ही हम क्या कहते हैं, सौर मंडल कहते हैं। और बेसिकली सौर मंडल में आपको कहाँ पर पृथ्वी कहाँ दिख रही है, आपको जो है दिख रही बच्चों ये है, है ना। तो देखो हम देखते हैं कि हमारे सौर मंडल में, सौर मंडल बेसिकली सोलर सिस्टम नाम क्यों रखा है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो सूर्य है, सूर्य के चारों तरफ है ना, सन के चारों तरफ एक जो कक्षा बनी हुई है, जो ये ऑर्बिट है, ये जो कक्षा है, ये इसको क्या कहते हैं हम, ऑर्बिट कहते हैं, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर मान लीजिए ये यहाँ पर ये सन है और इसके चारों तरफ से जो प्लैनेट्स हैं वह इस तरीके से चक्कर लगाते हैं। तो प्लैनेट्स क्या है, स्टार क्या है, वो सारी बातें हम बताएंगे। यहाँ पर आपको जो दिख रहा है वह पूरी पूरा जो गोल है वो नहीं दिख रहा है ना, हाफ पार्ट दिख रहा है, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो देखो हम देखेंगे कि ये है हमारा सोलर सिस्टम और यहाँ पर जो सन है बेसिकली ये सूर्य की फैमिली है, है ना, इसलिए हमने इसको क्या कह दिया, सोलर सिस्टम कह दिया। तो इस सोलर सिस्टम में हम देखेंगे कि अगर हम ये देखें कि सूर्य से जो दूरी बन रही है, ठीक है, वो कौन कौन से ग्रह कहाँ पर है, क्या नंबर है उनका सूर्य से दूरी के अनुसार। और अगर हम साइज की बात करें तो साइज के अकॉर्डिंगली हम देखते हैं कि सबसे बड़ा ग्रह आप यहाँ पर आपको कौन सा दिख रहा है, ये बृहस्पति है, है ना। हम देखेंगे कि ये वाला जो आपका ग्रह है जो कि आपको सबसे बड़ा दिख रहा है। तो इस तरीके से आपको जो चीजें हैं बच्चों वह याद रखनी है। क्लियर? ठीक है, तो ये आपका क्या है, जुपिटर है, जुपिटर है ये वाला आपका। तो यहाँ पर इस तरीके से हम चीजों को समझेंगे। आपने पिक देख ली, अब शुरू करते हैं। तो पहले मैं आपको बताती हूँ कि Geography का मतलब आखिर होता क्या है। आप परिचित हो गए इस चैप्टर से। देन हम सोलर सिस्टम को समझने के पहले थोड़ा सा हम समझें कि Geography जो है इसका मतलब क्या है। सबसे पहले इसका मीनिंग हम समझते हैं, ठीक है, Geography भूगोल। तो देखो ये क्या होता है बेसिकली, जब हम शब्दों की बात करते हैं तो ये कई तरह के जो वर्ड्स है उससे मिलकर बना होता है, या किसी एक और वर्ड से किसी दूसरी भाषा के जो शब्द है उसके किसी शब्दों से मिलकर बना होता है। तो Geography मतलब दो शब्दों से मिलकर बना है ग्रीक वर्ड के, ग्रीक शब्द के दो शब्दों से मिलकर बना है। एक तो है आपका जीई, ठीक है, दूसरा है आपका ग्राफिया। इन दोनों को मिलाकर क्या हुआ? Geography, ठीक है। जीई का मतलब है अर्थ, पृथ्वी, जीई का मतलब है अर्थ, पृथ्वी, और ग्राफिया का मतलब है जानकारी, है ना, या फिर अर्थ के बारे में जो और राइटिंग और जो, जो चीजें हैं उसकी जानकारी करना। तो ग्राफिया का मतलब होता है लिखना, writing, find out more, find out more about the earth, more about the earth, ठीक है। तो यहाँ पर पृथ्वी के बारे में और जानकारी इकट्ठा करना और जानकारी को लिखना। तो यहाँ पर Geography जो है वह कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो वर्ड से मिलकर बना है, जीई एंड ग्राफिया। इन दोनों को मिलाकर क्या हुआ? Geography. और ये एक ग्रीक वर्ड है, ठीक है, ग्रीक वर्ड से ये दोनों जो शब्द है वह आए हुए हैं। इसके अलावा आप देखें, आप, आपने जियोलॉजी भी सुना होगा, ज्योमेट्री भी सुना होगा, जियोइड भी सुना होगा, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, इन वर्ड्स का क्या मतलब है, उसको भी हम समझते हैं। ये आपने समझ लिया Geography का मतलब। अब देखो आगे, अब हम एक वर्ड देखते हैं Geography के साथ दो तीन शब्द और। पहले कुछ वर्ड्स को समझेंगे फिर हम आगे चलेंगे, एकदम बेसिक से करेंगे, हमें कोई जल्दबाजी नहीं है, है ना, कोई भी जल्दबाजी नहीं बच्चों। हमें 24 के लिए पढ़ना है, हमें 25 के लिए पढ़ना है, तो भाग भाग के नहीं पढ़ना है। जितना ठहर के पढ़ोगे, जितना ज्यादा आप डीप स्टडी करोगे, उतना आपको रिवीजन में भी मजा आएगा, क्योंकि आपको चीजें याद रहेंगी। और अगर आपने देखो, अगर आपको रिजल्ट अच्छा चाहिए तो आपको शांति से पढ़ाई करनी होती है, धैर्य के साथ पढ़ाई करनी होती है, ठीक है। तो अगर मैं उन स्टूडेंट से बात कर रही हूँ, उन बच्चों से बात कर रही हूँ जो फर्स्ट टाइम शुरू कर रहे हैं Geography, और चूंकि हमारा यूपीएससी वाला ये जो चैनल है फाउंडेशन का, इसका मतलब यही है कि आपको एकदम बहुत इत्मीनान से जो चीजें हैं वह समझ, समझाई जाए, है ना, सारी चीजें बताई जाए, हमें बिल्कुल नहीं भागना है, हमें चीजों को बस ठीक तरीके से कवर करना है। चलो, सो यहाँ पर हम बात करेंगे कि जब हम जियोलॉजी की बात करें, जियोलॉजी है ना, सो जियोलॉजी का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब होता है स्टडी ऑफ अर्थ, ठीक है। जियोलॉजी मतलब हम देखेंगे स्टडी ऑफ अर्थ, इसका मतलब हुआ पृथ्वी का अध्ययन करना, ठीक है। देन हम फिर एक ज्योमेट्री की बात करते हैं। ज्योमेट्री है ना, ज्योमेट्री का मतलब होता है पृथ्वी को मापने से संबंधित, ठीक है। यहाँ पर आप याद रखना कि यहाँ पर क्या है, पृथ्वी को मापने से संबंधित, ये ज्योमेट्री हो गया और यहाँ पर ये स्टडी हो गया, बात यहाँ पर अर्थ की ही हो रही है। अब एक और वर्ड है जिसको कि हम कहते हैं जियोइड, ठीक है, जियोइड आकार का। जियोइड का मतलब क्या होता है? जियोइड का मतलब क्या होता है? फॉर्म ऑफ द अर्थ, पृथ्वी का आकार के जैसा, form of the earth, form of the अर्थ। क्लियर हुआ? ये शब्द क्लियर हुए? जियोलॉजी, ज्योमेट्री, जियोइड, ठीक है, फॉर्म ऑफ द अर्थ मतलब पृथ्वी के जैसा। तो अगर हम जियो के साथ ये सारे वर्ड्स मिला देते हैं तो इसकी अलग-अलग एक तरीके से जो ब्रांचेज है वह हो जाती है, जिससे हम इस, अ, अर्थ की जो स्टडी है वह हम करते हैं, ठीक है। तो देखो बेसिकली ये आपका जो चैप्टर है वह कुछ चीजों के बारे में आपको बताता है, जैसे कि ठीक है, तो यहाँ पर Geography वर्ड का हो गया कि Geography जो वर्ड है ये कहाँ से आया, हमने देखा कि ये ग्रीक के दो वर्ड्सों से मिलकर बना है। क्लियर? ग्रीक के दो वर्ड से मिलकर बना है जी एन ग्राफिया। अब मैं यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिख रही हूँ जो कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, वो सारे पॉइंट्स। सबसे पहले हम देखेंगे आखिर जब हम सौर मंडल की बात करेंगे तो इसमें जो सेलेस्टियल बॉडी है ये क्या होती है, ठीक है। जो सेलेस्टियल बॉडीज है यानी खगोलीय पिंड, सेलेस्टियल बॉडी दैट मीन्स खगोलीय पिंड, ठीक है। फर्स्ट हम देखेंगे कि ये क्या है। देन सेकंड हम यहाँ पर बात करेंगे स्टार्स क्या होते हैं। यूपीएससी क्वेश्चन पूछा है, पूछता है कि जो सूर्य है, है ना, जो सूर्य है, सन है, वो स्टार है, तारा है, तो स्टार्स क्या होते हैं। थर्ड हम बात करेंगे कॉन्स्टलेशंस क्या होते हैं, नक्षत्र मंडल। नोट्स जरूर बनाइए, जो जो मैं लिख रही हूँ वो सब आपको लिखना है, मैं कुछ भी ऐसा नहीं लिख रही हूँ जो कि आपको नहीं लिखना चाहिए फ्रेंड्स। नक्षत्र मंडल, ठीक है, कॉन्स्टलेशंस, नक्षत्र मंडल क्या होते हैं। फोर हमें समझना है प्लैनेट्स क्या होता है, प्लैनेट्स क्या होता है, ग्रह क्या है। फाइव हम देखेंगे ऑल ओवर सोलर सिस्टम को समझेंगे कि जो सोलर सिस्टम है, सौर मंडल ये क्या है, सौर मंडल। बात करेंगे हम अर्थ की, बात करेंगे हम सन की, सूर्य की, पृथ्वी की, बात करेंगे हम चंद्रमा की, moon की, है ना। उसके बाद हम देखेंगे सेवन एस्टेरॉइड्स क्या है, एस्टेरॉइड्स है ना, मतलब क्षुद्र ग्रह, एस्टेरॉइड्स मतलब क्षुद्र ग्रह क्या है, ठीक है। एट हम इस पे देखेंगे meteoroids क्या है, meteoroids क्या है यानी उल्का पिंड किसे कहते हैं, यानी उल्का पिंड किसे कहते हैं। और नाइन हम इसमें देखेंगे गैलेक्सी क्या है एंड यूनिवर्स क्या है, गैलेक्सी क्या है एंड यूनिवर्स क्या है, ठीक है। तो ये है आपका पूरा मतलब जो हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। तो बेसिकली देखो बच्चों होता क्या है कि जब आपका शुरुआती शुरुआती चैप्टर होता है तो उसमें केवल आपको वर्ड से इंट्रोड्यूस कराया जाता है। क्यों? और ये बहुत जरूरी होता है क्योंकि देखो जब हम इसमें आगे देखेंगे ना कुछ पॉइंट्स में, आगे हम देखेंगे कि हर एक जगह पर इन सारे पॉइंट्स का यूज हुआ कि वहां पर प्लेनेट का यूज हो रहा है या फिर कॉन्स्टेलेशन का यूज हो रहा है। आपने वो वर्ड तो याद कर लिया बट आपको उसको मीनिंग ही नहीं पता था कि इसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर बेसिकली सबसे फर्स्ट हम इन सभी चीजों को इंट्रोड्यूस, इंट्रोडक्शन है बेसिकली, और हम यहाँ पर सबसे पहले अपनी जो पृथ्वी है जिस पर हम रहते हैं उसको समझेंगे। सो जब मैं साइड हुई हूँ सो प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लो। क्लियर हो गया, ये वर्ड्स क्लियर हो गए, क्या पढ़ना है ये क्लियर हो गया है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो देखो सबसे फर्स्ट, सबसे फर्स्ट मैं आपको एक वर्ड बताती हूँ जो कि आपका सेलेस्टियल बॉडी है ना। सेलेस्टियल बॉडी का मतलब आखिर है क्या? पहले कुछ वर्ड्स, खगोलीय पिंड कहा जाता है इसको, सेलेस्टियल बॉडीज मतलब जो भी आप देखते हैं, जो भी आप अपने आकाश में, ठीक है, जो भी आप आकाश में जो कुछ भी देखते हैं, चाहे वह ग्रह हो, चाहे वह उपग्रह हो, ठीक है, चाहे वह ग्रह हो, चाहे वह उपग्रह हो, चाहे वह सूर्य हो, चाहे वह चंद्रमा हो, ठीक है, सन, moon, जो भी आपको इस तरह के और भी जो ऑब्जेक्ट्स दिखते हैं जो कि शाइन कर रहे हैं, ठीक है, जो कि शाइन कर रहे हैं in the night sky are called celestial bodies. मतलब जो भी रात में चमक रहे हैं आकाश में उन सभी को हम क्या कह देते हैं, सेलेस्टियल बॉडीज कहते हैं, हम खगोलीय पिंड। उसके बाद तो बाद में आएंगे कि इस खगोलीय पिंड में से ग्रह कौन से हैं, उपग्रह कौन से, स्टार कौन से, सन कौन, वो सारी बातें बाद में। लेकिन जब हम कहें एक सामान्य रूप से नहीं कह देते कि अच्छा ये पूरा पॉलिटी है, अब हम इसमें से बाकी छाटेंगे कि अब ये ये राष्ट्रपति वाला पोर्शन ये ऐसा, हमने उसको ऑल ओवर क्या कह दिया, पॉलिटी। बस वैसे ही हम क्या कह रहे हैं कि अगर हम कहें तो इन सभी को हमने एक तरीके से कह दिया खगोलीय पिंड, ठीक है, क्या कह दिया, खगोलीय पिंड कह दिया। मतलब चाहे सूर्य हो, चंद्रमा हो, वे सभी वस्तुएं, हिंदी में भी बता रही हूँ, इंग्लिश में भी बता रही हूँ, ठीक है, वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आप, आप आकाश में, आसमान में चमकती हुई देखते हैं, वो सभी जो शाइनिंग कर रहे हैं उन सभी ऑब्जेक्ट्स को हम क्या कहेंगे, सेलेस्टियल बॉडीज कहेंगे, खगोलीय पिंड कहेंगे। समझ गए आप इस बात को, ठीक है। तो मैंने आपको दिखा भी दिया, मैंने आपको समझा भी दिया। अब देखो आपका काम, काम क्या है कि कल की क्लास में आने के पहले आप इसके सारे जो वर्ड्स है ये सबको डेफिनेशंस को याद कर लेंगे, क्योंकि यूपीएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि स्टार मतलब क्या। यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है स्टार मतलब क्या। कभी भी इन टर्म्स को हल्के में मत लेना, है ना, वरना जब क्वेश्चन आएगा आप हल्के हो जाओगे। Celestial bodies, the sun, the moon and all uh, those objects shining in the night sky are called celestial body. Some celestial bodies are very big and hot and they are made up of gases, है ना, बहुत ज्यादा उष्ण है, कुछ बहुत ज्यादा गर्म है, उनमें बहुत ऊष्मा है, बहुत तेज है, प्रकाश है। और ये जो है ये सब गैसेस से बनी हुई है। जैसे कि हम सूर्य की बात करेंगे, है ना, अगर हम सन की बात करें तो कौन सी गैस से बना हुआ है, उससे जो एनर्जी आ रही है वह कौन सी गैस से आ रही है, सब यूपीएससी पूछता है, ठीक है। मजा आएगा आपको Geography में पढ़ने में, ठीक है। सो ये सेलेस्टियल बॉडी हो गया। अब सेकंड हम देखते हैं कि देखो।
कुछ सेलेस्टियल बॉडीज में अगर हम देखें तो कुछ ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज्यादा चमक रहे हैं, ठीक है। कुछ सेलेस्टियल बॉडीज में हम देखेंगे कि कुछ ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं, सेलेस्टियल बॉडीज होते हैं जो ज्यादा चमक रहे हैं, जो बड़े हैं, जो बिग है, हॉट है, है ना। और यहाँ पर याद रखना बच्चों, they have their own heat and light. जैसे कि हम स्टार की बात करें, ठीक है, they have their own heat and light, इनका अपना ऊष्मा एंड प्रकाश होता है, इनका अपना ऊष्मा एंड प्रकाश होता है, ठीक है। इनका क्या होगा, अपना ऊष्मा एंड अपना प्रकाश होता है, अपना ऊष्मा और प्रकाश होगा। अब जो खगोलीय पिंड क्या थे जो रात में चमक रहे थे, हो सकता है वो प्रकाश उनका हो सकता है ना हो, लेकिन यहाँ पर हम कह रहे हैं कि स्टार्स का मतलब क्या है, ये सारे जो स्टार्स आप दिख रहे हैं ये स्टार्स क्या है, they have their own heat and light, इनका अपना ऊष्मा है, इनका अपना प्रकाश है, ठीक है। और इसे हम क्या कह रहे हैं, इसे हम स्टार कह रहे हैं। और अगर हम सूर्य की बात करें तो जो सूर्य है वो भी एक स्टार है, है ना, the sun is a star. So यहाँ पर आपको याद रखना है द सन, यही बात पूछी थी यूपीएससी ने, the sun is a star. Clear, clear है इतना? सेलेस्टियल बॉडी समझ लिया, स्टार भी समझ लिया। अब आगे देखो, अब हम आगे बात करते हैं star are celestial body which have their own heat and light which they emit a large amount and this is a star, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं नक्षत्र मंडल। अगर हम कंस्टलेशंस की बात करें, नक्षत्र मंडल, अच्छा देखो आपने इस तरीके से कहीं देखा होगा कि तारों का इस तरह से एक समूह बना हुआ है, एक ग्रुप। कहीं कहीं तो ऐसा होता है कि आपको बहुत दूर दूर दिख रहे हैं, ठीक है, और कहीं कहीं क्या होता है कि आप तारों को जो है इस तरह से एक ग्रुप में देख पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम एक तारे की बात कर रहे थे तब हम कह रहे थे कि ठीक है वो बॉडीज, वो सेलेस्टियल बॉडीज जो कि क्या कर रहे हैं, जो कि जिनका अपना हीट है, जिनका अपना आ, आ, एक लाइट है, उसको हम स्टार कह रहे थे। लेकिन अगर ये ग्रुप ऑफ स्टार है उसे ही हम नक्षत्र मंडल कह रहे हैं, ठीक है। आपकी जो नक्षत्र मंडल है, जो ग्रह दशा है ठीक नहीं चल रही है, तो ये यही दशा आपकी सितारे ही खराब होते हैं, बस वही ये सितारों की दशा है। सो नक्षत्र मंडल क्या है, कॉन्स्टेलेशंस क्या है, The night sky various pattern are formed by different group of star, है ना। अलग अलग अगर हम डिफरेंट ग्रुप ऑफ स्टार्स की बात करें कि स्टार का जो एक समूह है वो मिलकर जो अलग अलग एक, एक तरीके से एक फॉर्म बना रहे हैं, वही हम नक्षत्र मंडल कह रहे हैं, ठीक है। उसे ही हम क्या कह रहे हैं, नक्षत्र मंडल कह रहे हैं। जैसे कि अगर हम ओर्सा मेजर की बात करें, ठीक है, तो ये भी एक नक्षत्र मंडल है। बिग बियर की बात करें, ये भी एक नक्षत्र मंडल है, ठीक है। क्लियर है? Ursa Major and Big Bear, Ursa Major and इसको यही पढ़ते हैं, Assam is and big bear, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी आपके नक्षत्र मंडल है। So in the night sky various various pattern are form by different group of star. अब देखो, अगर मुझे इस डेफिनेशन में से इंपॉर्टेंट चार वर्ड याद रखने हो तब वो कौन से वर्ड होने चाहिए आपके इंपॉर्टेंट। अगर मुझे चार वर्ड इसमें से याद रखने हो, various pattern are form by different group of star, है ना, यही आपका नक्षत्र मंडल है, ठीक है, यही क्या है आपका नक्षत्र मंडल है। सो हमने तीन बातें समझ ली। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो एक आपका सेलेस्टियल बॉडी है वह क्या है, और हमने समझ लिया स्टार क्या है। अब हमने ये भी देख लिया कि कॉन्स्टेलेशंस क्या है, नक्षत्र मंडल क्या है। अब हम आते हैं ग्रहों पर, ठीक है। अब हम बात करेंगे इनकी। तो आपको ये जो दिख रहे हैं ना बच्चों, ये ग्रह कहलाते हैं, ठीक है। ये हम क्या कहेंगे, ग्रह कहेंगे, ये प्लैनेट्स है। अब देखो ये ग्रह है, प्लैनेट्स है, प्लैनेट्स है, इन सभी को हम क्या कह रहे हैं, प्लैनेट्स कह रहे हैं, ग्रह कह रहे हैं। ये वाला ग्रह नहीं आता हिंदी में, याद रखना, ये वाला ग्रह आता है, ये वाला घर के लिए, होम के लिए यूज होता है। चलो अब हम समझते हैं कि ग्रह का मतलब क्या होता है। देखो, तो सबसे पहले थोड़ा सा इस वर्ड की बात कर लें कि आपका ये जो प्लेनेट वर्ड है ये आखिर कहाँ से आया। तो the word planet comes from, ये भी ग्रीक वर्ड से आया, और जो ग्रीक वर्ड है जो आपका प्लेनेट है, ठीक है, ये भी, इसकी भी उत्पत्ति, इसका भी जो ओरिजिन है वह किससे होता है, ग्रीक वर्ड से होता है। और ये आपका जो ग्रीक वर्ड है ये क्या है आपका प्लेनेटाई, ठीक है, प्लेनेटाई, प्लेनेटाई, ये इसका हिंदी भी लिख लीजिए, प्लेनेटाई जो वर्ड है इससे प्लेनेट बना है, ठीक है, प्लेनेटाई जो वर्ड है। और जानते हैं इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जैसे कि अगर हम बात करें, ये आपका सूर्य हो गया, सन हो गया, ठीक है, थोड़ी सी ऊष्मा भी निकाल दें। अब देखो इस सूर्य के चारों तरफ, इस सूर्य के चारों तरफ जो घूमता है, ठीक है, इस सूर्य के चारों तरफ जो घूम रहा है अपनी कक्षा में, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये बुध है, ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हुआ, इसे ही हम क्या कह रहे हैं, ग्रह कह रहे हैं, ठीक है, इसे ही हम क्या कह रहे हैं, ग्रह कह रहे हैं। तो याद रखना इसका मतलब होता है, प्लेनेटाई का मतलब होता है चारों तरफ घूमने वाला। इसका मतलब क्या होगा, चारों तरफ घूमने वाला। परिभ्रामक वर्ड भी आता है हिंदी में, परिभ्रामक, और इंग्लिश में केवल एक वर्ड इन दोनों सेंटेंस के लिए, वो है क्या है आपका, वैंडरर्स। वो आपका आपका वर्ड क्या है, वेंडरर्स, ठीक है, परिभ्रामक मतलब जो सूर्य के चारों तरफ जो भी एक निश्चय इसमें एक चक्कर लगा रहे हैं चारों तरफ, उन सभी को क्या कह रहे हैं हम, प्लेनेट कह रहे हैं। वो सभी क्या है, प्लैनेट्स है, ठीक है। सो ये ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है प्लेनेटाई, और इसका मतलब होता है परिभ्रामक यानी वेंडरर्स, चारों तरफ घूमने वाला। तो देखो जब हम प्लैनेट्स की बात करेंगे तो कितने ग्रह हैं, कितने ग्रह हैं आपके मेन, एट, आठ मुख्य ग्रह हैं, ठीक है। एट जो है वह आपके मुख्य ग्रह हैं। अब देखो उन पर बात, और आठ आपके क्या है, मुख्य ग्रह होते हैं हमारे सौरमंडल में। There are eight planet in our solar system, there are eight planet in our solar system. आप इसे पहचान सकते हैं पृथ्वी कौन सी है, यहां से शुरू करेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखो ये आपका मरकरी है, देन वीनस है, शुक्र ग्रह है, शुक्र वीनस है, ये आपका मंगल ग्रह, बुध ग्रह है, सॉरी मरकरी। और जो तीसरा है आपका ये क्या है जानते हो आप, ये आपका अर्थ है, ठीक है, ये आपका अर्थ है। और अर्थ के जो आपके पास दिख रहा है, मतलब अर्थ के भी चारों तरफ एक घूमने वाला ग्रह है जिसे आगे हम उपग्रह के रूप में समझेंगे, सैटेलाइट, और ये आपको moon दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। और फिर उसके बाद है आपका मार्स, फिर है आपका जुपिटर जो कि सबसे बड़ा है, बृहस्पति, जुपिटर, फिर है आपका सैटर्न, शनि, देन फिर आपका यूरेनस है, फिर आपका है नेपच्यून, ठीक है, फिर आपका क्या है, नेपच्यून है। अब एक और ग्रह आपने सुना होगा, सो देखो ये सूर्य से दूरी के अनुसार है, मतलब जैसे जैसे सबसे नजदीक कौन सा है, यहाँ पर हम सन की बात करें, सबसे नजदीक कौन सा है, सबसे पास में है आपका जो आ, मक, आ, आ, सबसे पास में है आपका जो कि मरकरी है, ठीक है। अब देखो मरकरी, वीनस, अब हम इसमें समझ लें, स्टार तो आपने समझ लिया, स्टार तो आपने समझ लिया। अब देखो ये एक ऐसा डायग्राम है, इससे आपको चीजें जो है वह ज्यादा समझ में आएंगी, ठीक है। ये वाला कलर दिख रहा है इस पे, ओके ओके दिख रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कि सूर्य के चारों तरफ जो घूम रहा है वो क्या है, ग्रह है, प्लेनेट है। प्लेनेट ग्रीक वर्ड प्लेनेटाइज से आया, उसका मतलब क्या था, वेंडरर्स, चारों ओर घूमने वाला। तो यहाँ पर देखो ये सबसे पहली जो कक्षा है सूर्य के चारों तरफ, इसमें जो हमारा फर्स्ट ग्रह है, ठीक है, फर्स्ट है, इसे हम क्या कह रहे हैं, ये आपका बुध ग्रह है। ये आपका क्या है, बुध ग्रह है, ठीक है। फर्स्ट आपका है मरकरी, दिख रहा है येलो कलर, हाँ दिख रहा है, ठीक है, लिखते जाओ। फर्स्ट आपका क्या है, मरकरी। अब देखो सेकंड इसमें क्या है, याद रखना कि देखो जैसे कि सूर्य के चारों तरफ है, और अगर जैसे जैसे अगर हम इसके चारों तरफ इस तरह से कक्षा बढ़ाएंगे और एक डायमीटर इसके आ, ऐसे इस तरह से राउंड करते जाएंगे तो राउंड बड़ा होता जाएगा, और जब जब जैसे जैसे राउंड बड़ा होता जाएगा तो सूर्य के चारों तरफ जो चक्कर लगाने का टाइम है वो भी तो बढ़ता जाएगा। जैसे कि देखो बुध ग्रह जो कि अगर हम बात करें मरकरी जो है वह 88 डेज में, वह क्या है, वह 88 डेज में सूर्य के चारों तरफ जो है वह एक चक्कर लगा लेता है, ठीक है। अगर हम मरकरी का टाइम देखें तो याद रखना कि टोटल इसमें 88 डेज लगते हैं मूव अराउंड द, अगर हम सन की बात करें चारों तरफ घूमने में, ठीक है। अब देखो इसके बाद सेकंड क्या है, सेकंड है आपका ये वीनस है, वीनस। सेकंड आपका क्या है, ये शुक्र ग्रह है, शुक्र, शुक्र ग्रह है आपका ये। सेकंड क्या है, वीनस है, ठीक है। और अगर हम इसका टाइम पीरियड देखें कि इसको सूर्य के चारों तरफ घूमने में कितना टाइम लगता है, तो यहाँ पर आपको एक बात और याद रखनी है इसके साथ साथ कि जो शुक्र है, शुक्र के बाद क्या है, अर्थ है, ठीक है, पृथ्वी, अर्थ है पृथ्वी। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि ये थर्ड है, मतलब अगर हम ये देखें कि सूर्य के नजदीक का जो तीसरा ग्रह है वह कौन सा है, तो अर्थ है। अर्थ हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें जितनी भी हम चीजों को समझते हैं, जितने भी हम सेलेस्टियल बॉडीज के का जो अध्ययन करते हैं वो सभी हम अर्थ के चारों तरफ ही करते हैं। जैसे कि अगर हम सूर्य की बात करें, सन की बात करें, तो देखो कि अर्थ से लेके सन के बीच की जो दूरी है वह कितनी है, चंद्रमा के बीच की जो दूरी है वह कितनी है, है ना, moon के बीच में और सन, सन हो moon हो, distance क्या है अगर हम फ्रॉम ऑफ द अर्थ देखें तो ज्यादातर हम देखेंगे कि पृथ्वी को ही हम केंद्र मानकर सारी जो चीजें हैं उसको हम समझते हैं और हमारे पास जो भी डेटा होता है वह अर्थ को लेकर ही होता है, ठीक है। सो यहाँ पर तीसरा हो गया आपका अर्थ, ठीक है। देन फोर हो गया आपका मंगल ग्रह। फोर आपका कौन सा ग्रह हो गया, मंगल ग्रह हो गया, ठीक है, मार्स। फोर आपका हो गया मंगल ग्रह, ठीक है, मार्स। तो इस तरीके से चार ग्रह आपके हो गए, Mercury, Venus, Earth and Mars, ठीक है, फोर हो गए आपके। अब आगे देखो, अब हम यहाँ पर आते हैं, इसको छोड़ दो, ये क्या है, ये बेल्ट हम आगे समझेंगे, है ना, आगे बताऊंगी कि ये क्या है। अब हम आते हैं यहाँ पर, ये जो आपको चार और ग्रह दिख रहे हैं जो कि थोड़े से ज्यादा बड़े दिख रहे हैं, इसकी हम बात करेंगे। सो यहाँ पर ये जो है आपका जुपिटर है, बृहस्पति, ठीक है, जुपिटर है। देन फिर ये जो है आपका, इसको हम क्या कहेंगे, सैटर्न। आप जो शनिवार को मंदिर जाके तेल चढ़ाते हैं ना, बस इसी को खुश करते हैं आप, ठीक है। तो ये जो सैटर्न है, शनि ग्रह है। देन फिर है आपका यूरेनस और लास्ट है आपका नेपच्यून, नेपच्यून, ठीक है, नेपच्यून। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, one two three four five six seven and eight, आठ ग्रह हो गए आपके, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक जो क्रम है वो याद रखना है, आपको पूरा जो सीक्वेंस है उसको याद रखना है आपको, ठीक है। सो यहाँ पर बाद वाले जो ग्रह, बाद वाले जो प्लेनेट है, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. आपने एक और सुना होगा जिसका कि नाम प्लूटो है, सुना है?
है ना। पहले आप नौ ग्रह पढ़ते होंगे, तो यहाँ पर अभी तो हम आठ की ही बात कर रहे हैं, प्लूटो की बात हम क्यों नहीं कर रहे हैं उसकी चर्चा आगे करूंगी। फिलहाल ये समझ लो कि जो प्लूटो है 2006 में इसको प्लेनेट की सूची से बाहर कर दिया, ठीक है। और ये कब किया गया था, एक इंटरनेशनल अगर हम देखें तो एस्ट्रोनॉमिकल जो यूनियन है उसकी मीटिंग हुई थी, है ना। इंटरनेशनल जो एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है, अंतरराष्ट्रीय जो खगोलीय संगठन है, उसकी मीटिंग हुई थी जिसमें कि प्लूटो को बाहर कर दिया था ग्रह की श्रेणी से, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया था, एक वर्ड के साथ आपको समझाती हूँ, आपको ये समझ में आ गया। चलो अब एक और नया शब्द हम सीखते हैं जो कि है आपका ऑर्बिट, ठीक है, कक्षा। अब देखो हमने देखा कि इन, ये अपनी एक निश्चित कक्षा में किसी को काट तो नहीं रहे हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पर ये जुपिटर का आ, का एक पाथ हो गया, ठीक है, पाथ हो गया बेसिकली, ये ये मार्स का पाथ हो गया, ये आपका अर्थ का पाथ हो गया, ये आपका बुध यानी मरकरी का पाथ हो गया। तो यहाँ पर बच्चों फ्रेंड्स हम क्या बात कर रहे हैं, पाथ की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर क्या है कि अगर हम देखेंगे कि इनकी जो है all the eight planet of the solar system move around the sun, move around the sun in fix path. तो अगर हम प्लैनेट की बात करें, move around the sun in fix path, ठीक है, ये फिक्स पाथ है, इन फिक्स्ड पाथ। और यही जो फिक्स पाथ है, जानते हो इसको क्या कहा जाता है, कक्षा। क्या कहा जाता है इसको, ऑर्बिट। इसको कहा जाता है ऑर्बिट या कक्षा, मतलब एक ऐसा निश्चित पथ, निश्चित पथ जिसपे वे सूर्य के चक्कर लगा रहे होते हैं। तो ग्रह वही है जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। प्लूटो को जानते हो इसलिए बाहर कर दिया था क्योंकि ये बाकी के जो पाथ है ना उसको भी क्रॉस करके जाता था। तो यहाँ पर प्लूटो को 2006 में जो मीटिंग हुई थी इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, इसलिए बाहर किया गया था क्योंकि यहाँ पर इसका एक फिक्स पाथ नहीं था। ये बाकी जो आपके प्लैनेट्स हैं उनका जो फिक्स पाथ, उनका जो ऑर्बिट है उसको भी क्रॉस करता था और ये प्लेनेट की डेफिनेशन से प्लूटो को बाहर करता है। समझे, समझ में आया आपको ये? जितने अच्छे से इस डायग्राम को देखोगे उतने अच्छे से सोलर सिस्टम को समझ पाओगे, ठीक है। एक बात और समझो, ये आपका सेकंड पे वीनस है ना, शुक्र ग्रह, और तीसरा है आपका अर्थ। याद रखना फ्रेंड्स कि जो पृथ्वी है और जो आपका शुक्र ग्रह है, ठीक है, जो आपका अर्थ है और जो आपका वीनस है, है ना। एक क्वेश्चन जो यूपीएससी पूछता है, मतलब आप देखेंगे सेंटेंस में आपको मिलेगा ये कि पृथ्वी का जो जुड़वा ग्रह है वह किसको कहा जाता है, अर्थ ट्विन, ठीक है।
अर्थ ट्विन, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसको कहा जाता है? जुड़वा ग्रह या फिर पृथ्वी का हम बहन कह दे तो यहाँ पर क्या है, वह वीनस है। क्यों कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है because its size and shape are very much similar to that of the earth. तो यहाँ पर अर्थ का अगर हम ट्विन की बात करें तो ये वीनस को लिखते जाओ, ये सब वीनस है ना, लिखते जाओ ये सब, केवल डायग्राम मत देखो, आगे आगे बच्चों का होगा कि बहुत ऐसा लग रहा है कि वाकई में हम सोलर सिस्टम है ना, हम वही देख रहे हैं सारी चीजें। तो यहाँ पर केवल पिक ना देखो बच्चों, लिख लो, है ना। सो देखो वीनस की अगर हम बात करें तो याद रखना कि ये साइज में एंड शेप में कैसा है, अर्थ के सिमिलर है, पृथ्वी के समान है। सो दैट्स वाई हम इसे क्या कह रहे हैं, पृथ्वी की जुड़वा बहन या जुड़वा ग्रह कह रहे हैं। अब देखो साइज एंड शेप, अगर मैं कह दूं एटमॉस्फेयर, अगर मैं कह दूं पृथ्वी का और इसका जो वायुमंडल है वह एक जैसा है, नहीं है, है ना, नहीं है, वो गलत हो जाएगा। केवल साइज एंड शेप की बात हो रही है। समझ गए इतना, समझ गए ये सारी इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर हमने समझा ऑर्बिट क्या है, प्लेनेट क्या है, स्टार क्या है, ये सारी बातों को हमने समझ लिया, ठीक है। कितने हैं, प्लूटो को भी हमने इससे बाहर कर दिया। अब आगे देखो, अब थोड़ी सी जो चर्चा है वह सोलर सिस्टम वर्ड पर हो जाए, क्योंकि यहाँ पर सोलर सिस्टम वर्ड ही मेन है। चलो सोलर सिस्टम क्या है ये समझो कि सूर्य जो है वह एक तरीके से एक सोलर सिस्टम का हेड है, इस परिवार का मुखिया है, ठीक है। सो द सन, सूर्य, जो आपके एट प्लैनेट्स है और जो भी आपके सैटेलाइट्स, जो उपग्रह हैं, and some other celestial bodies, और भी जो खगोलीय पिंड है, ठीक है, known as asteroids and meteoroids. अगर हम क्षुद्र ग्रह की बात करें, हम उल्का पिंड की बात करें, form the, form the solar system. तो ये सारी चीजें मिलकर ही हमारा पूरा सौर मंडल बनाती है, ठीक है। ये सारी चीजें मिलकर हमारा जो पूरा सौर मंडल है वह बनाती है। क्लियर है इतना? अच्छा देखो एक बात और याद रखो कि यहाँ पर हम बात करेंगे, जैसे कि इसमें हम ये देखें, फॉर एग्जाम्पल ये हमारी अर्थ हो गया, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है। फिर इसके बाद सोलर सिस्टम कहाँ आएगा, इसके अंदर करें या बाहर कर दें? चलो बाहर करते हैं ना। तो ये आपका सेकंड जो राउंड है इससे बड़ा, वो क्या हो गया आपका सोलर सिस्टम का हुआ। अगर हमें गैलेक्सी बनानी हो, गैलेक्सी वर्ड आगे हम पढ़ेंगे, तब ये जो नेक्स्ट राउंड आपका बनेगा ये होगा आपका गैलेक्सी, ठीक है। गैलेक्सी, गैलेक्सी के बाद सोलर सिस्टम है, याद रखना। और अगर हम गैलेक्सी या मिल्की वे की बात करें, गैलेक्सी या मिल्की वे, आकाश गंगा या मिल्की वे, आकाश गंगा। और फिर जब हम ब्रह्मांड कहते हैं, है ना, यूनिवर्स, मिस यूनिवर्स, तब ये जो मिस यूनिवर्स है ये इससे भी बड़ा ठीक है, तो यूनिवर्स मतलब सब कुछ, सब कुछ, पूरा ब्रह्मांड जिसमें जाने कितनी लाखों आकाश गंगाएं हैं, गैलेक्सी है, ठीक है, कितनी आकाश गंगाएं, कितनी गैलेक्सी है, लाखों, वो पूरा ब्रह्मांड जो हमें नहीं पता, हमें सब कुछ थोड़ी पता है कि आप सोचो कि आपको जो दिख रहा है केवल उतना ही आसमान है, है ना, ये सारी चीजें, सारी चीजें नहीं पता, हमें बहुत कम इन्फॉर्मेशन है इन चीजों के बारे में। तो हमें जो नहीं पता हमें के यूनिवर्स, पूरा यूनिवर्स मतलब जो कुछ भी है, जो जिसका भी अस्तित्व है, तो ये सारा आपका हो गया यूनिवर्स। तो पृथ्वी, सौरमंडल, है ना, तो यहाँ पर अगर क्रम जमाने को आए तो सबसे पहले क्या होगा आपका, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले पृथ्वी आएगी, देन फिर इससे बड़ा है आपका सौरमंडल, ठीक है, सौरमंडल में तो पृथ्वी के अलावा और भी ग्रह है, तो हो सकता है पृथ्वी के अलावा कोई और ग्रह हो, लेकिन सारी चीजों का जो स्टडी है वह हम किसको सेंटर मान के चलते हैं, अर्थ को, है ना, इसलिए पृथ्वी की बात कर रहे हैं, अर्थ की बात कर रहे हैं। देन उसके बाद फिर होगा आपका गैलेक्सी, आपकी आकाश गंगाएं, इंग्लिश में सारे वर्ड्स यहाँ लिखे हैं बच्चों, हिंदी में भी जरूरी है, थोड़े से टर्म्स होते हैं क्योंकि, है ना। और फिर है आपका उसके बाद संपूर्ण ब्रह्मांड। सो वन टू थ्री एंड फोर, समझ गए, है ना। सो सोलर सिस्टम का मतलब क्या है? सोलर सिस्टम का मतलब है related to the sun. Solar system का मतलब है related to the sun and the family of the sun. सौरमंडल का मतलब क्या है? जो सूर्य से संबंधित है, रिलेटेड टू द, आ रहा है समझ में? कमेंट करके बता देना प्लीज, है ना, ताकि मैं आगे आपको और अच्छे से समझा पाऊँ, क्योंकि Geography में थोड़े से टर्म्स होते हैं ना। चलो पॉलिटी तो आप देख रहे हो, आप सीख सीख जाते हो क्योंकि आप चारों तरफ वो चीजें महसूस कर रहे हो, आप स्वतंत्रता का अधिकार महसूस कर रहे हो, तो आपने उस चीज को आपने कनेक्ट कर लिया। लेकिन आप सूर्य को कैसे, हाँ चलो आप वो भी देख रहे हो, लेकिन आप उसका अध्ययन तो नहीं कर रहे ना। तो यहाँ पर इसलिए Geography के जो टर्म्स है आपको थोड़ा सा ध्यान से समझने की जरूरत है। और अगर ना समझ में आए किसी भी चीज में, किसी भी वर्ड में कोई इशू, अगर बेस नहीं बनाओगे ना, आगे जब मैं पूरा सौरमंडल की बात कर दूंगी, गैलेक्सी की बात, आप कहोगे मैम गैलेक्सी, गैलेक्सी क्या है, क्या ये सौरमंडल से छोटा है या फिर बड़ा है, आप यही कंफ्यूज रहोगे। इसलिए जब बेसिक आपको कोई पढ़ाए उसको बड़े ध्यान से पढ़ो, ताकि जब स्टैंडर्ड पढ़ो खुद से भी कनेक्ट कर लो, समझे। चलो, सो यहाँ पर देखो रिलेटेड टू द सन मतलब सूर्य से संबंधित, या फिर हम ये कह दें the family of the sun, जिसका मुखिया कौन है, सूर्य है। The family of the sun, the family of the sun, ठीक है। अब देखो सूर्य की बात कर लेते थोड़ा सा, तो यहाँ पर हमारे सौर मंडल का केंद्र क्या है? The sun is in the centre of the solar system. तो अगर हम ये कहें बच्चों, तो हमारे सौर मंडल का सेंटर क्या है, केंद्र क्या है, तो वो सूर्य है, ठीक है, सूर्य है। It is huge and made up of extremely hot gases, ये बहुत ही ज्यादा जो गर्म गैसेस हैं उससे बना हुआ है। तो यहाँ पर आपको याद रखना ये सारी बातें, और याद रखना कि बच्चों हमारे जो सौर मंडल की अगर हम बात करें तो हमारे पूरा जो सोलर सिस्टम है उसका एकमात्र जो ऊष्मा का जो सोर्स है वो केवल और केवल सूर्य है, है ना, इसलिए तो हम इसको हेड कह रहे हैं।
अल्टीमेट अगर हम सोर्स की बात करें of heat and light for the solar system, तो यहाँ पर पूरे सोलर सिस्टम के लिए जो सन है, जो सूर्य है, वह अल्टीमेट सोर्स है, चाहे लाइट की बात हो चाहे हीट की बात हो। The sun is about 150 million kilometre away from earth, ठीक है। तो यहाँ पर 150 मिलियन, ये किसकी बात हुई है? ये बात हुई है इस बीच के distance की कि ये सूर्य से कितनी दूरी पर है, तो 150 मिलियन है ना, 150 मिलियन की दूरी पर है। ये बात आपको याद रखनी है। क्लियर है? चलो, प्लैनेट्स हमने देख लिया है ना, और बाकी हमने ऑर्बिट की बात कर ली कि ये जो पाथ है जो कि एक फिक्स पाथ है, move around the sun in fix path, these path are called orbits, ठीक है। तो orbits की भी हमारी बात हो गई। चलिए सन की भी हमारी बात हो गई। अब हम थोड़ी सी जो चर्चा है वह पृथ्वी की करेंगे, लेकिन उसके पहले मैं कुछ बातें और लिख देती हूँ, कुछ पॉइंट्स और लिख देती हूँ ताकि आपको नोट्स बनाने में बहुत आसानी हो जाए। क्या शुरुआत में मैं रिस्क नहीं ले सकती कि मैं आपको चीजें केवल पीपीटी पे बता दूं, है ना, सारी चीजें नोट्स भी इसलिए बनवाती हूँ बच्चों। सोलर सिस्टम, सौर मंडल, तो हमने देखा सौर मंडल में क्या क्या आएगा, सन, प्लैनेट्स, ठीक है, सैटेलाइट, उपग्रह, सन, प्लैनेट, सैटेलाइट, जो भी अदर सेलेस्टियल बॉडीज है, खगोलीय पिंड है, जो भी अदर सेलेस्टियल बॉडीज है, जो भी खगोलीय पिंड है, ठीक है, ये सब इसमें आएंगे। सैटेलाइट्स हो गया, ठीक है, सैटेलाइट्स मतलब उपग्रह। अच्छा, आपको भी उपग्रह नहीं बताया, वो भी मैं बता देती हूँ, ठीक है। तो जो भी ग्रह है ये सब इसमें आएगा। और अदर सेलेस्टियल बॉडीज की अगर हम देखें तो इसमें आपके क्षुद्रग्रह एंड उल्का पिंड आएंगे, एस्टेरॉइड एंड meteoroids, ठीक है। ये क्या आएंगे आपके एस्टेरॉइड्स, क्षुद्रग्रह और आपके meteoroids, उल्का पिंड, ठीक है, क्षुद्रग्रह एंड आपके। तो इसके अलावा जब हमने प्लैनेट्स की बात की तो कितने हैं, एट प्लैनेट्स हैं, एट प्लैनेट्स हैं, है ना। इसके अलावा मैंने आपको बताया थोड़ा सा सूर्य के बारे में, सन के बारे में।
और हमने क्या देखा कि ये जो है वह पूरे सोलर सिस्टम का एक मुखिया है, है ना। तो सौरमंडल के केंद्र में है, the sun is in the centre of centre of the solar system, centre of the solar system. हमने ये भी देख लिया कि बहुत ज्यादा हॉट गैसेस से बना है और ये जो है ultimate source, ultimate source of heat and light, ultimate source of heat and light, ऊष्मा एंड प्रकाश का एकमात्र एक सोर्स है। और अगर हम अर्थ के बीच में और सन के बीच में, है ना, सन और ये हमारी पृथ्वी जिस पर हम रह रहे हैं, इसके बीच की अगर हम distance की बात करें तो ये कितनी है, लगभग 150 बिलियन, है ना, 15 करोड़ किलोमीटर हम हिंदी में लिख सकते हैं। 15, आप हिंदी में ज्यादातर देखोगे आपको ये distance करोड़ में मिलेंगे, 15 करोड़ किलोमीटर। और अगर आप इंग्लिश वाली बुक में देखेंगे आपको 150 मिलियन मिल जाएगा, ये 150 मिलियन किलोमीटर। क्लियर है ये distance और सारी चीजें क्लियर हो गई, ठीक है। तो हम सेलेस्टियल बॉडीज की बात कर चुके हैं, प्लैनेट्स की बात कर चुके हैं, अब आओ हम एक उपग्रह की बात करते हैं, ठीक है। ये सैटेलाइट का मतलब क्या होता है, देखो हमने देख लिया कि सूर्य के चारों तरफ जो पृथ्वी और बाकी ग्रह है वो अपनी कक्षा में, अपने ऑर्बिट में जो है उनका एक फिक्स पाथ उस पर चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब लेकिन बच्चों ये जो ग्रह है ये क्या हो गया, ग्रह हो गया, पृथ्वी ग्रह है, ठीक है। अब देखो इसके चारों तरफ भी एक जो उपग्रह है, है ना, एक जो सेलेस्टियल बॉडी है ये चक्कर लगा रहा है, तो इसको हम क्या कह देंगे, जो ग्रह का चक्कर लगा रहा है वो उपग्रह हो गया। और अगर हम यहाँ पर बात करें कि पृथ्वी का एकमात्र जो उपग्रह है वह क्या है, moon, चंदा मामा है ना, चंदा मामा, चंदा मामा की जो ओरिजिन का जो कहानी है वो हम इसमें Geography में पढ़ेंगे, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानियां हैं ये सारी चीजें कि कैसे चीजें बनी हैं, है ना। जो हम आकाश में देखते हैं, कभी आप अगर खाली बैठे हो और आसमान को देखना तब आप सोचना कि अच्छा ये पूरा हमारा सोलर सिस्टम है, रात में जो चीजें चमक रही हैं वो सेलेस्टियल बॉडीज हैं, वो स्टार्स हैं जिनका अपना हीट है, जिनकी अपनी लाइट है, है ना। तो यहाँ पर ये सारी चीजें हैं। तो अब आकाश को देखो तो थोड़ा सा ये आपका रिविजन हो जाएगा, क्लियर है। सो यहाँ पर हमने एट प्लैनेट्स की भी बात कर ली। एट प्लैनेट्स कौन कौन से, एक बार नाम फिर से याद कर लो, Mercury, Venus, Earth, Jupiter, अर्थ के बाद क्या है? Mars, Saturn, Uranus and Neptune. Pluto को कब हटाया, क्यों हटाया, हम समझ गए, ठीक है। एंड नेपच्यून। तो one two three four five six seven and eight. क्या क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट है आपका, थोड़ी सी चर्चा हम करते हैं पृथ्वी के बारे में, अर्थ के बारे में, ठीक है। तो ये रहा भाई आपका अर्थ। ये आपको ज्यादातर ब्लू दिख रहा है क्या, है ना, ब्लू दिख रहा है ना, तो चलो हम इसको नीला ग्रह कह देते हैं, ब्लू प्लेनेट, ब्लू प्लेनेट, नीला ग्रह। नीला ग्रह क्यों कहा जा रहा है इसको? याद रखना कि इतने ग्रहों में एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर एक फेवरेबल ऐसी कंडीशंस है, लाइफ की कंडीशंस है, ऑक्सीजन गैस अगर अवेलेबल, आप जहां सांस ले सकते हैं, ना तो ये ज्यादा ठंडा है ये ग्रह, ना ही बहुत ज्यादा गर्म है, और इस वजह से ये जीवन के लिए, है ना, जीवन के लिए, जीवन की उत्पत्ति के लिए बहुत आदर्श जो दशा स्थिति है वह बनाता है the earth. So the earth is the third nearest planet. हमने ये देख लिया कि सूर्य से अगर हम देखें कि नियरेस्ट के अकॉर्डिंगली देखें तो थर्ड नियरेस्ट प्लैनेट है, और अगर हम साइज के अकॉर्डिंगली देखें तो ये फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट है, ठीक है। It is slightly flattened at the poles. अरे ये क्या बात हुई भाई, ये बात हुई कि ये ध्रुवों के पास थोड़ी सी चपटी है, ये ध्रुवों के पास क्या है, थोड़ी सी चपटी है, थोड़ी सी फ्लैट है, ठीक है, फ्लैटेंड है, फ्लैटेंड है। और बच्चों यहाँ पर ये जो फ्लैटेंड है ना, इसी वजह से इसका जो शेप है उसको हम क्या कहते हैं, जियोड शेप कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, जियोड, ठीक है। जो बच्चे, अगर आपने रामायण देखी है या फिर आपने कभी पढ़ी है तो आपने उसमें लिखा होगा कि राम राम जैसे ही है, उनकी कोई तुलना नहीं है। अब ऐसे ही यहाँ पर पृथ्वी का एक आकार का जो एक, हम ये, हम ये नहीं कह सकते कि ये बुध ग्रह जैसी है, क्योंकि पृथ्वी जो है वह ध्रुवों के पास है ना, जो इसके नॉर्थ और जो साउथ पोल है उनके पास थोड़ी सी चपटी है, ये पूरी बॉल की तरह नहीं है। बच्चों को ये सिखाया जाता है कि ये गेंद की तरह है, बस यही पृथ्वी है। लेकिन जैसे आप थोड़ा सा आगे, आगे के स्टैंडर्ड में बुक्स को पढ़ते हैं तो उसमें पता चलता है कि जो आ, आ, आपका ये पृथ्वी है वो गेंद की तरह नहीं, वो थोड़ी सी चपटी है, क्योंकि अब आप समझ रहे हैं इसका जो आकार उसको जियाट कहते हैं या भू आभ कहा जाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, जियाट का मतलब क्या होता है, जियाट का मतलब होता है कि ये पृथ्वी के जैसा ही आकार है। अगर अब हम किसी ग्रह को अगर जियाट कहेंगे, इसका मतलब क्या है कि उसका आकार, उसका जो शेप, उसका जो फॉर्म है वह लाइक अर्थ है, ठीक है, वह पृथ्वी के जैसा है। तो देखो हमने देख लिया कि थर्ड नियरेस्ट प्लैनेट है एंड फिफ्थ साइज के accordingly it is slightly flattened at the poles. और अगर हम जब शेप की बात करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, जियोड मतलब अर्थ लाइक शेप, पृथ्वी के जैसा आकार है, अर्थ लाइक शेप, पृथ्वी जैसा आकार। ये इंपॉर्टेंट है कि इसको जियाड क्यों कहा जाता है, भूआब क्यों कहा जाता है। तो हम जिस भी चीज को भूआब कह देंगे मतलब पृथ्वी के जैसा उसका आकार है, ठीक है। सो ये किस वर्ड से मिलकर बना है, ये आपका बना हुआ है।
ठीक है, आपका ये जो जियोड वर्ड है ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक तो है आपका जियो, एक है आपका ऑडस। ठीक है, रिजेम्बलिंग द, इसका मतलब होता है resembling the shape of form of the earth, मतलब पृथ्वी के जैसा आकार जहाँ पर बन रहा है, तो ये आपका जियोड हो गया। क्लियर? दो तीन बातें कि भाई यहाँ पर इसको ब्लू क्यों कहा जा रहा है, बिकॉज ऑफ अगर हम ये देखें कि आ, यहाँ पर मतलब पृथ्वी पर है ना, जो टू थर्ड जो सरफेस है वह कवर्ड है बाय वाटर। नीला ग्रह क्यों कहा जा रहा है? बिकॉज ऑफ अगर हम पृथ्वी की सतह की बात करें, अर्थ का जो सरफेस है वह टू थर्ड कवर्ड है, 75% एक तरह से अगर हम हिस्से की बात करें कवर्ड बाय वाटर। ठीक है, तो ये हम देखेंगे कि जब आप आसमान से देखते हैं तो आपको ये नीला जो है वह दिखाई देता है और इस वजह से हम इसको नीला ग्रह के रूप में जानते हैं। ठीक है, बाकी दो तीन की कंडीशंस यहाँ पर लाइफ के लिए किस तरह की फेवरेबल है, ना ही बहुत ज्यादा ये ठंडा है ना गर्म है, और मतलब फेवरेबल है, है ना, support life are probably found only the earth. और यहाँ पर संभवतः एक वर्ड लगाया गया है क्योंकि अगर कहीं और जीवन है तो हो सकता है वैज्ञानिक जो है वह खोज ना पाए हो उस जीवन को, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर सपोर्ट लाइफ के लिए हम जो एटमॉस्फेयर सारी चीजें मिलती है, संभवतः पूरे मतलब ब्रह्मांड में ये माना जाता है कि जीवन अभी केवल पृथ्वी पर है, जितनी खोज है, जितनी हमारी पहुंच है, उस आधार पर हम इस बात को कहते हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट moon, है ना, चंद्रमा। तो आप ये तो समझ गए कि चंद्रमा क्या है, क्या हम इसको प्लेनेट कहें? क्यों, क्या हम इसको प्लेनेट कह सकते हैं? नहीं, तो हम इसको क्या कहेंगे? सैटेलाइट कहेंगे। हम इसको क्या कहेंगे? सैटेलाइट कहेंगे, उपग्रह कहेंगे। उपग्रह इसलिए क्योंकि जैसे प्लेनेट हम उसको कह रहे थे जो कि सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे थे, वो प्लेनेट था, जैसे कि अर्थ। लेकिन अब सैटेलाइट किसको कहेंगे? जो कि उस ग्रह की तरफ, जैसे कि ये अर्थ है तो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाएगा, ये moon हो गया। ठीक है, तो इसकी अपनी एक फिक्स एक कक्षा है। और अगर हम देखें कि अर्थ के बीच में और ये जो moon आपको दिख रहा है, इन दोनों के बीच का जो distance है वह कितना है, तो लगभग three lakh eighty four thousand four hundred kilometre है ना, लगभग तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर का अंतर है। चंद्रमा हमें बड़ा क्यों दिखता है? अगर हम moon की बात करें, बाकी जो सेलेस्टियल बॉडीज है उनके उनके कंपैरिजन हमें बड़ा क्यों दिखता है? क्योंकि ये नजदीक है, पृथ्वी के ये ज्यादा नजदीक है, है ना। इस वजह से हमें अन्य जो अदर आपके सेलेस्टियल बॉडीज है, जो खगोलीय पिंड है, उनकी तुलना में हमें जो कंपैरिजन में आप देखेंगे कभी कभी चंद्रमा कितना बड़ा दिखाई देता है। तो ये क्यों, ये क्यों दिखाई देता है? बिकॉज ऑफ हम देखेंगे कि ये जो है वह it appear so big because it is nearer to our planet than other celestial body. ठीक है, साथ ही देखो the moon, the moon moves around the earth about 27 day. पृथ्वी के चारों तरफ, पृथ्वी के चारों तरफ।
जो चंद्रमा है वह 27 डे में अपना जो पूरा एक राउंड है, जो परिक्रमा है, वह पूरी कर लेता है, है ना, पूरी कर लेता है। अच्छा, अगर आप मंथ्स देखते हैं, मंथ जो जनवरी फरवरी है, ठीक है, जैन फेब, ये सारे, तो आप देखोगे कि लगभग 27 डेज। तो एक तरीके से हम देखते हैं कि 15 दिन की अमावस्या हो गया, 15 दिन के आपका पूर्णिमा हो गया, तो इस तरह से 15 डेज डिवाइड हो गए। सारा कैलेंडर, सारी गणना जो आप देखते हैं, चाहे आप अंक गिनो, चाहे मतलब आप वर्ष गिनो, है ना, आप तिथियां गिनो, ये सारी चीजें जो हैं वह हमारे इन्हीं खगोलीय पिंडों के अनुसार ही तो है। तो चाहे हम चंद्रमास की बात करेंगे आगे, है ना, तो वो क्या है, 27 डेज का होगा। फिर हम बात करते हैं अमावस्या, फुल मून एंड बाकी सारी पूर्णिमा, तो ये फुल मून, सुपर मून, ये सारी बातें हम आगे आके करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर 27 डेज में मून जो है वह अर्थ के चारों तरफ घूम जाता है। और अगर यही हम देखें पृथ्वी का, तो सूर्य के चारों तरफ 365 डेज, मतलब एक वर्ष हम कैसे गणना करते हैं कि सूर्य के चारों तरफ घूमते हुए पृथ्वी को एक वर्ष हो गया, हम 365 डेज काउंट करते हैं ना वन ईयर में, तो वो 365 डेज आपके सूर्य के चारों तरफ वाली परिक्रमा है। और अगर हम मंथली के आसपास देखें कि आप 30 31 का, ये तो इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार हमने अपनाया, लेकिन बाकी अगर आप देखते हैं जो इंडिया जो बाकी कैलेंडर आप देखोगे तो उस कैलेंडर में इस तरह से आप चंद्रमास और बाकी सारी चीजें देखते हैं, ठीक है। It take exactly the same time to complete one spin. As the result, only one side of the moon is visible to us on the earth. लगभग देखो, ये ऐसा तो है नहीं है कि ये केवल जो कोई भी बॉडी है वो बस ऐसे ही घूम रही है, वो अपने भी एक्सिस पर कुछ तो मूव कर रही होगी। तो एग्जैक्टली जब ये चारों तरफ घूमता है, ठीक है, पृथ्वी के जो चारों तरफ घूम रहा है चंद्रमा, तो ये अपने एक्सिस पर भी जो है वह घूम जाता है। और इसी यही एक कारण है कि हमें हमेशा चंद्रमा का जो एक पार्ट है वह दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात जो है ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है, क्लियर है। साथ ही ये देखो कि अगर हम ये देखें कि पृथ्वी के व्यास से मतलब इसका साइज कितना है, तो लगभग वन फोर्थ है ना, वन क्वार्टर जो है इसका साइज है पृथ्वी के हिसाब से। अच्छा, ह्यूमन मेड सैटेलाइट भी होते हैं, जैसे आप एडुसेट की बात करें, edu E D U S A T और INSAT I N S A T, search करना है इसको, ठीक है। ये क्या है, ह्यूमन मेड सैटेलाइट। तो यहाँ पर केवल जो ये सैटेलाइट्स है, ठीक है, जो आप उपग्रहों की बात करेंगे, ये मानव निर्मित भी उपग्रह है, है ना, सैटेलाइट्स। अब तो आप काफी सुनते होंगे, क्लियर है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 27 डे में पृथ्वी के चारों तरफ घूम रहा है और लगभग इतने ही दिन लगते हैं उसको कि वह अपने एक्सिस पे भी घूम जाता है, और यही एक कारण है कि हमें उसका केवल एक ही जो भाग है वह दिखाई देता है। साथ ही यहाँ पर देखो लाइफ सपोर्ट कंडीशंस नहीं है चंद्रमा पर, लाइफ सपोर्ट जो कंडीशंस है वो नहीं है, ठीक है, क्लियर है इतना। चलिए चलते हैं अब हम आगे, और अब दो पॉइंट और आपके बचे, एक तो है आपका एस्टेरॉइड क्षुद्र ग्रह। तो अभी तक हमने प्लैनेट्स की बात की, तो क्या केवल प्लैनेट्स ही है पूरे इस आकाशगंगा में, सोलर सिस्टम में? क्या आपको जो दिख रहा है आसमान में केवल आपको प्लैनेट्स ही दिखते हैं, केवल आपको सैटेलाइट ही या फिर कुछ और भी होता है? इनके अलावा ये माना जाता है, इनके अलावा ये माना जाता है कि कुछ और भी ऐसे टिनी बॉडीज हैं, है ना, कुछ और भी ऐसे क्या है, टिनी बॉडीज है, कुछ और भी ऐसे छोटे कण हैं जो कि चारों तरफ घूम रहे हैं, ठीक है। एस्टेरॉइड्स हम उसको कहते हैं, क्षुद्र ग्रह हम उसको कहते हैं। अब देखो, आओ वापस चलते हैं हम अपनी एक सुंदर सी पिक पे, और वो ये है बच्चों, ठीक है। तो आप जानते हो एस्टेरॉइड्स क्या है बच्चों, ये बेल्ट देखो, यहाँ पर जब हम ग्रहों की बात की तो स्पष्ट स्पष्ट आपको काफी बड़े दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर देखो कितने सारे छोटे छोटे इस तरह से एक बेल्ट बनी हुई है। और ये भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ था कि यहाँ पर ये जो एस्टेरॉइड बेल्ट है ये किसके बीच में है, तो मार्स और जुपिटर के बीच में है, है ना, मंगल और बृहस्पति के बीच की ये जो बेल्ट है ये आपका एस्टेरॉइड बेल्ट है, ये आपका क्षुद्र ग्रह की पट्टी इसको कहा जाता है, है ना। क्षुद्र ग्रह की अगर हम पट्टी की बात करें, एस्टेरॉइड बेल्ट की बात करें, तो ये किस किस के बीच में है, हमने देख लिया कि ये मंगल और बृहस्पति, मार्स एंड जो जुपिटर है इसके बीच में है, ठीक है। सो याद रखना, देयर आर न्यूमरस, असंख्य जो टिनी बॉडीज है जो कि सूर्य के चारों तरफ ये भी चक्कर लगाते रहते हैं। सो यहाँ पर ये बात आपको रखना है, between the orbit of Mars and Jupiter, Mangal और बृहस्पति के बीच में जो है इसकी एक पूरी पट्टी जो है वह ज्यादा दिखाई देती है। सो इसको हम क्या कहते हैं, एस्टेरॉइड बेल्ट कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ये माना जाता है कि ये जो टिनी, ये जो पार्टी, मतलब एक तरीके से ये बहुत छोटे जो भाग है, ये कहीं ना कहीं इन जो ग्रह है ना इनके ही टूटे हुए, इनका ही एक पार्ट है जो कि कभी विस्फोट के दौरान टूट गए और यहाँ पर आके वो एक कक्षा में, एक ऑर्बिट में जो है सूर्य के चारों तरफ अपने फिक्स पाथ पर चलने लगे। आया समझ में? ये क्या है, ये प्लैनेट्स के ही टूटे हुए पार्ट है जो विस्फोट के दौरान अलग हो गए होंगे। आ गया इतना समझ में? तो मार्स और जुपिटर के बीच में है। साइंटिस्ट आर ऑफ द, अगर हम वैज्ञानिकों का मत देखें, व्यू देखें, that asteroid are the part of planet which exploded many year back, बहुत साल पहले जो है ये टूट गए होंगे। अब हम चलते हैं meteoroids उल्का पिंड पर, ठीक है, meteoroids उल्का पिंड। अच्छा, हमने देखा कि बहुत सारे जो न्यूमरस जो टीनी बॉडीज हैं वो भी थे। इसके अलावा क्या है कि और भी धूल कण की बात करें, बहुत सी चीजें हो सकती हैं। तो यहाँ पर क्या कुछ पत्थरों के भी टुकड़े हैं, कुछ चट्टानी जो पत्थर हम कह दे, the small piece of rock, चट्टानों के जो टुकड़े हैं, ठीक है। अच्छा, ये बात बताओ कि आपने देखा होगा टूटता हुआ तारा, टूटता हुआ तारा है ना, जल्दी से प्रे करने लगते हैं, टूटते हुए तारों से जो मांगो वो मिल जाता है। तो ये क्या है, ये टूटता हुआ तारा जो है वह उल्का पिंड कहलाता है, जो meteoroids कहलाता है, ठीक है। सो देखो ये बेसिकली आपको इतना चमकता हुआ, इतना प्रकाश इसमें क्यों दिखता है, ये देखो मैं आपको ये दिखाती हूँ, ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये तो आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। ये आपको दिख रहा है, ये टूटता हुआ तारा, इससे ही हम क्या कह रहे हैं, यही है आपका उल्का पिंड, यही क्या है आपका उल्का पिंड है।
ठीक है, यही आपका क्या है, meteoroids, उल्कापिंड। तो बेसिकली देखो ये जल क्यों जाता है, ये इतना चमक क्यों रहा है, चमक क्यों जाता है, तो याद रखना है आपको कि जब ये कभी-कभी पृथ्वी के नजदीक आता है, है ना, पृथ्वी के अगर नजदीक आता है तो वायुमंडल में जब ये प्रवेश कर जाता है तो यहाँ पर घर्षण के कारण वो जल जाता है और इस वजह से वहां पे तेज प्रकाश और ऊष्मा जो है वह पैदा होती है। जैसे आपने उल्का झील सुनी है, जो उल्का, उल्का पिंड से जो झील बनी, कमेंट करके बताओ जरा अगर आपने किसी ऐसी आप झील को आप जानते हैं तो। तो यहाँ पर क्या है, कभी-कभी जब ये पृथ्वी पर गिरते हैं तो एक झील का भी निर्माण हो जाता है। तो यहाँ पर meteoroids है ना, the small piece of rock, और जब ये पृथ्वी पर आते हैं तो फिक्शन हो जाता है, friction with the air and they get heat up and burn. तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है, इनकी ऊष्मा बहुत बढ़ जाती है, गर्म हो जाते हैं, हीट अप एंड बर्न, और इसीलिए यहाँ पर एक जो चमकदार प्रकाश है वह पैदा होता है। It cause a flash of light, it cause a flash of light, it cause a flash of light. और ये जो चमकदार प्रकाश हमें दिखाई देता है और हम जल्दी से प्रे करने लगते हैं, टूटता हुआ तारा, वो यही होता है, वो उल्कापिंड होता है बेसिकली, है ना। अब इससे कभी प्रे मत, आप नहीं मांगोगे इससे, I think अब आप समझ गए कि ये टूटता हुआ तारा है या फिर क्या है, ठीक है। तो स्मॉल पीस ऑफ रॉक है, और लेकिन जब पृथ्वी के नजदीक आया तो वायुमंडल की जो गैसेस और जो घर्षण का एक प्रभाव है, तो फ्रिक्शन के कारण क्या हुआ, हीट अप हो गया, बर्न हो गया, जल गया, और इस वजह से जो फ्लैश ऑफ लाइट, जो चमकदार प्रकाश है वह पैदा हो गया। आ गया समझ में meteoroids क्या है, समझ में आ गया? चलिए, और अब लास्ट है, जब हम कहते हैं गैल-, गैलेक्सी, आकाश गंगा, आकाश गंगा, तो अभी तक हम कुछ तारों की बात कर रहे थे, कुछ सूर्य, जाने आकाश गंगा में जो है वे कितने सूर्य हैं नहीं पता हमें, है ना। तो हम देखेंगे कि गैलेक्सी, आकाश गंगा, galaxy is a huge system. Solar system तो ठीक है, हम उसको, हम उससे परिचित है, हमें पता है कि उसमें आठ ग्रह, उपग्रह है, सैटेलाइट और क्या क्या है, हम प-, परिचित हो गए उससे। लेकिन है ना, ये हमने कहा कि ये जो है एक गैलेक्सी में एक से ज्यादा भी जो सूर्य है क्या हो सकते हैं। सो देखो यहाँ पर बिलियन ऑफ स्टार्स हो सकते हैं, क्लाउड ऑफ डस्ट हो सकता है, gases, there are million of such galaxies and that make the universe. तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि एक ह्यूज सिस्टम है ना, जो बिलियन ऑफ स्टार्स का एक ह्यूज सिस्टम जिससे हम परिचित ही नहीं है। तो या जैसे कि हम कहते हैं कि हमारी जो आकाश गंगा है, उस आकाश गंगा का, उस आकाश गंगा का नाम क्या है, मंदाकिनी, है ना, उसका नाम क्या है, मंदाकिनी। ये भी यूपीएससी ने पूछा हुआ है। तो यहाँ पर ये जो चैप्टर है आपका इन्हीं पॉइंट्स पे खत्म होता है, ठीक है, क्लियर हुआ आपको, है ना। तो ये आपका क्या है, गैलेक्सी। तो हमने देख लिया कि जैसे कि ये आपका अर्थ है, फिर उसके बाद आपका सोलर सिस्टम है, फिर उसके बाद आपका क्या है, गैलेक्सी है, और गैलेक्सी के बाद फिर आपका यूनिवर्स है। तो जाने कितने मिलियन ऑफ जो गैलेक्सीज है, मिलियन ऑफ आकाश गंगाएं जो है, लाखों आकाश गंगाएं, है ना, ये सब ब्रह्मांड का पार्ट होंगी। तो यहाँ पर सबसे बड़ा जो है वो आपका यूनिवर्स है, ठीक है, क्या है आपका यूनिवर्स है। तो देखो आज की क्लास में हमने काफी कुछ समझा, the earth of in the solar system, और इस पर हमने बात की सेलेस्टियल बॉडीज की। फिर से जल्दी से एक बार रिवाइज कर लो, सेलेस्टियल बॉडीज, स्टार्स, ठीक है, constellations, planet, solar system, earth, sun, moon, asteroids. Moon पर जाने वाला फर्स्ट व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है, याद रखना। सो Geography दो शब्द से मिलकर बना है, जियोग्राफिया, जी दैट मीन्स अर्थ, पृथ्वी, graphia that means writing, find out more about the earth, पृथ्वी के बारे में और जो जानकारी है वह हासिल करना। जियोलॉजी यानी स्टडी, जियोमेट्री यानी मापना, मेजरिंग करना, जियोइड मतलब फॉर्म ऑफ द अर्थ, पृथ्वी के जैसा आकार, ठीक है। हमने इस पूरे सिस्टम को समझा कि ये हमारा जो सौर मंडल का एक तरह से प्रमुख है, ये कौन है आपका sun, the sun is the star, है ना, इज अ स्टार। और यहाँ पर इसके चारों तरफ जो घूम रहे हैं अपने एक फिक्स पाथ पर, जो कि ऑर्बिट इसको कहा जाता है, मूव अराउंड द सन, ये जो प्लैनेट्स हैं, है ना, ये फिक्स पाथ पर घूम रहे हैं। और प्लैनेट क्या है, जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है, ये प्लैनेट है। सैटेलाइट क्या है, जो कि इन प्लेनेट के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, जैसे कि हम कहें moon, ठीक है, और वो पृथ्वी का एकमात्र है। तो हमने देखो एक बार फिर देख लो कि अगर हम नियरेस्ट के अकॉर्डिंगली देखें तो सबसे फर्स्ट क्या है, 88 डेज लगते हैं बुध को। ये अब देखो इनके दिन कैसे बढ़ जाते हैं, मैं आपको एक बार एक फिगर बना हुआ है पेज नंबर थ्री पे, उसको देखना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मरकरी को लगेंगे कितने, 88 डेज, क्योंकि इसकी कक्षा छोटी होगी। देन उसके बाद फिर आप जब थोड़ा सा और आप राउंड लगा के जाओगे तो आपका समय बढ़ जाएगा ना। तो सेकंड जब आप वेनस की वीनस की बात करेंगे तो ऑन ऑर्बिट अराउंड सन 255 डे लगेंगे इसको, ठीक है। शुक्र ग्रह को कितने 255 लगेंगे। फिर थोड़ा सा ऑर्बिट और बढ़ गया और यहाँ पर अर्थ को कितने लगेंगे 365 डे। मार्स की बात करेंगे मंगल की तो 687 डे लगेंगे इसको, ठीक है। फिर देखो जुपिटर की बात करेंगे तो 11 वर्ष में ये सूर्य की परिक्रमा करेंगे, 11 ईयर, 11 ईयर। अच्छा अगर मैं ये कहूं आपसे कि आप ये बताओ कि सूर्य के चारों तरफ जो एक ऑर्बिट में घूम रहे हैं तो सबसे ज्यादा कौन घूमेगा, मतलब सबसे ज्यादा टाइम किसका होगा, तो आप नेपच्यून कहेंगे नहीं कहेंगे? डेफिनेटली नेपच्यून है, बिकॉज ऑफ बच्चों 164 ईयर। अगर हम देखें हमारे कैलेंडर के अकॉर्डिंगली तो लगभग एक वर्ष में सूर्य के चारों तरफ एक चक्कर पूरा करेगा नेपच्यून। मतलब अगर नेपच्यून पे मान लो लाइफ की कंडीशन होती तो वहां का जो कैलेंडर है वो इतना लंबा बन जाता। अब देखो यूरेनस की बात करेंगे तो यूरेनस जो है 84 ईयर लगेगा, 29 इयर्स लगेंगे शनि को, है ना, सैटर्न को, एंड जुपिटर को 11 ईयर, ये हमने देख लिया। तो सबसे बड़ा ग्रह ये है। अच्छा देखो आप देख रहे हैं कि इसके चारों तरफ थोड़े से छल्ले टाइप के बने हुए हैं, रिंग्स टाइप के बने हुए हैं। तो यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, जैसे मान लीजिए कि रिंग्स एक तरह से या फिर वलय वाला या छल्ले वाला जो प्लेनेट है वह कौन सा है, तो आपका सैटर्न है, शनि है, ठीक है। सुंदर ग्रह भी इसको कहा जाता है, भले आप डरते हैं शनि से, चलो वो बात और है। तो यहाँ पर हमने देखा सेलेस्टियल बॉडी, नक्षत्र मंडल, प्लेनेट, ठीक है, समझ में आया? आई होप बच्चों मैं समझाने में सफल रही होंगी। फिर भी आपको लगता है कि नहीं मैम नहीं समझ आया, थोड़ा सा और बता दीजिए, तो प्लीज आप पूछ लीजिए, आप पूछने के लिए स्वतंत्र हैं और मैं भी बताने के लिए, है ना। चलिए सो मिलते हैं हम अपनी कल की नेक्स्ट क्लास में। तो आपके क्या कमेंट्स हैं, और इस बात का बुरा मत मानना कि सिक्स के बाद में हमने पॉलिटी के बाद Geography शुरू कर दिया। पॉलिटी आप ऑलरेडी दो प्लेटफॉर्म पे थोड़ा थोड़ा पढ़, पढ़ ही चुके हैं, और बेसिकली हम बेस इस तरीके से भी चल सकते हैं। देखो कई तरीके हैं पढ़ने के, या तो आप सब्जेक्ट वाइज कर लो या क्लास वाइज कर लो। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा क्लास वाइज चलते हैं क्योंकि आप सब्जेक्ट वाइज तो कर ही चुके हैं। तो अभी हमने पॉलिटी के बाद सिक्स का Geography किया और इसके बाद सेवन का पॉलिटी, फिर सेवन का Geography, तो ऐसे ऐसे कर लेते हैं। एक एक सब्जेक्ट्स को आराम से लेकर चलो, ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है। याद रखना कि पीटी का जब पेपर आएगा उसमें सारे सब्जेक्ट एक साथ ही आएंगे, सारे सब्जेक्ट एक साथ रहेंगे। तो यहाँ पर आप बहुत ज्यादा उसको नहीं कर पाओगे कि नहीं मैं पॉलिटी के अलग से करूंगा, ऑप्शंस नहीं होते, ठीक है। चलिए हम अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। क्लास कैसी लगी, चीजें समझ में आई, नोट्स जरूर बनाइएगा। तो thank you, thank you so much.